हलो फ्रेंड वेल्कम बैक तुमाने चनल आज हम कर रहे हैं क्लास चुका हमारी मोरल वाली जो है उसका चैप्टर नमबर थी पीटर एंड ट्रेजर बुक उके पीटर एंड ट्रेजर बुक उसका हम चैप्टर कर रहे हैं चलिए पढ़ते हैं Peter lived in a small village Okay, Peter lived मतलब Peter रहता था in a small village एक छोटे गाउं में Peter रहता था His father was a farmer Okay, उसके जो पापा थे वो कौन थे? वो farmer थे farmer कौन होते है? किसान and they were very poor और वे they means they were very poor और वे बहुत गरीब थे poor means होता है गरीब जिके बहुत गरीब थे One day Peter was playing hide and sick with his friends in the woods One day, एक दिन Peter was playing Peter खेल रहा था hide and sick यानि कि चुपम चुपाई with his friends अपने दोस्तों के साथ in the woods जंगल में जो कि छोटा सा जंगल होता है उसके गाउं के पास में उसमें वो अपने फ्रेंड के साथ में चुपम चुपाई खेल रहा था Suddenly What means jungle Suddenly means अचानक Okay अचानक He got lost वो खो गया He tries to find his friends but could not do so He tried उसने कोशिश करी बहुत अपने फ्रेंड को ढूंडने की Find means खोजना आया पाना उनकी खोजने की but लेकिन could not do so वो उसा नहीं कर पाया It was getting dark अब जो है धीरी धीरे डाक होने लगाया यानिकि रात होने लगी थी So he decided तो उसने सोचा उसने निर्ने लिया To spend the night in the woods Spend means बिताना The night अपनी रात को पूरी रात को बिताना Woods में ही जंगल में ही उसने सोचा कि मैं अपनी रात को बिताता हूं He climbed Climb means चढ़ना ठीक है पेड वगेरा पर चढ़ना होता है He climbed onto a tree to protect himself from the wild animals तो वो क्या हुआ वो एक पेड के उपर चढ़ गया अपने आपको protect करने के लिए अपने आपको बचाने के लिए किससे wild animals है ओके वो अपने आपको wild animals जंगली जानरों से बचाने के लिए पेड के उपर चढ़ गया Next morning अगली सुभा He started searching for his friends He started यानि कि उसने शुरू कर दिया searching खोजना या ढूंडना ठीके For his friends उसने अपने friends को अपने दोस्तों को ढूंडना शुरू कर दिया Walking down the woods He saw a book lying under a tree Walking down the woods जैसे ही वो woods में यानि के जंगल में वो walk कर रहा था ढूंड रहा था नीचे He saw उसने देखा A book lying under a tree एक book जो है एक tree के नीचे पड़ी हुई थी The book had a beautiful cover और वो जो book थी उसके उपर एक बहुत सुन्दर बहुत प्यारा सा beautiful सा cover था उसके उपर जो book के उपर वो cover बहुत प्यारा सा चड़ा हुआ था जैसे कि इस picture में आप देखे ना बहुत सुन्दर सा cover है वही था When he read a few pages When he read जैसे ही उसने पड़े a few pages कुछ pages of the book उस book के उसने जैसे ही कुछ pages पड़े He found उसने पाया That it belonged यानि कि वो That it belonged to the king कि वो king की है या वो king से अपना अरिष्टा रखती है यानि कि जो book है वो king की हो सकती है Of the nearby kingdom जो कि उसके घर के उसके जो नियर उसके पास में जो kingdom था यानि कि एक राजे kingdom मींस होता है राजे जो उसके गाउं के पास में ही था It had secret about the treasure of that kingdom It had secret Secret means क्या होता है Secret means होता है रहे से about the treasure Teaser means खजाने का Okay, खजाने का रहे से of the kingdom उस kingdom के खजाने का रहे से उस book के अंदर था उसने ऐसा पाया Peter was poor Peter जो है बहुत गरीब था But he was not greedy वो बहुत गरीब था But he was not वो नहीं था Greedy Greedy means क्या होता है लालची Okay, Peter गरीब था But वो लालची नहीं था He was honest वो honest था वो इमानदार था Honest means क्या होता है Honest means होता है इमानदार ठीके He said to himself He said उसने कहा To himself अपने आप से उसने अपने आप से कहा I should return This book to its honor I should return यानि कि मुझे बापस करनी चाहिए This book यह है book to its honor Honor means मालिक Okay I should return मुझे बापस करनी चाहिए यह book इसके मालिक को यह जो book यह जलता रहा Peter reached Reached means पहुँचा फिरे के पहुँच गया That kingdom Peter उस kingdom तक उस राजी तक पहुँच गया He told the complete story to the king He told the complete story उसने जो भी कहानी थी पूरी की पूरी उस राजा को सुनाई The king smiled और बुचर राजा था वो हसा Smile means हसा And said Peter you are an honest boy You are तुम हो एक honest तुम एक इमानदार लड़के हो I shall reward you for your honesty I shall मैं करूँगा Reward means Reward means किस तरी की का तौफा देना या gift देना ठीक है उसको सम्बान वो करना चाहा रहा है क्योंकि उसने क्या दिखाया उसने अपनी honesty दिखाई उनको उसने अपनी इमानदारी दिखाई तो वो उनको award देना चाहता था उसको वो सम्मान देना चाहता था उसकी इमानदारी के लिए honesty के लिए उसकी इमानदारी के लिए वो उसको सम्मान देना चाहता था Peter was rewarded with 500 gold coins Peter was rewarded Peter का सम्मान करा गया with 500 यानि कि 500 सोने के coins, सोने के सिक्कों के साथ में उसने पीटर का सम्मान किया पीटर को जो है उन्होंने 500 सोने के सिक्के दिये The king man, जो राजा थे, escorted Peter back to his home escorted means होता है कोई एक help करने वाला या पहरेदार समझ सकते न कि उसको पीटर के साथ में उन्होंने किसी पहरेदार को या सहाय को अपने उसके साथ में भेजा His family was very happy to see him back His family उसका जो परिवार था was very happy, बहुत खुश थे to see him back उसको बापस देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश थे ठीके, escorted means होता है पहरेदार या क्या बोल सकते हैं हम इसको जिससे की ठीके, पहरेदार So, since then Peter and his family lived happily in their little home Since तब से then, यानि कि तब से Peter उसकी जो family थे lived happily, बहुत खुश खुशी से रहने लगे in their little home अपने उसके चोटा सा उसका जो घरता उसमें वो खुशी-कुशी रहने लगे So, scorted means क्या होता है? पहरेदार reward means क्या होता है? समान करना smile means हसना, journey means यात्रा reached means पहुँचे So, ये चोटे-चोटे से जो words हैं जिनको मैंने underline किया हुआ है आपको क्या करना है? इनकी spanning को याद करना है और इनका meaning याद करना है Meaning कभी भी जरूरी नहीं है कि आप exact meaning याद करें क्योंकि अभी आप छोटे-चोटे से बच्चे हैं तो आपको समझना है उस शब्द का मतलब क्या होगा? उस जो word है अपको अभी वो समझना है आपको ये focus नहीं करना है कि कोई dictionary उठाई है आपको कोई और word बुल दिया आपको इस word को समझने की कोशिश करनी है So, honor means क्या हो गया? जो उसका मालिक जिसके वो चीज थी Return means पापस करना Honest means इमानदार Greedy means लालची Treasure means खजाना Secret means रहस से कोई भी चीज जो छुपी हुई होती है Kingdom means राजे Beautiful means सुन्दर Searching means खोजना Protect means अपने आपको समहालना या protect करके रखना अपना बचाव करके रखना Climbed means चड़ना Decided means सोचना या decide करना Choose करना, चुनना Tried means Tried means उसने कोशिश करी Suddenly means अचानक Woods means जंगल Farmer means किसान Poor means गरी तो ठीक ही छोटे-छोटे से Simple-simple words है इनको जरूर से याद करना है और आपके लिए Class 1 के जितने भी chapters है वो सब आपके साथ में मैंने Share कि हूँ है Class 2 भी मैं आपके साथ में आपके साथ मेरे वीडियो चैनल की देख सकते हैं वीडियो कैसे लगा है मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा अगर आपको लगता है कि मैं मैं कुछ और इंप्रूव कर सकते हूँ तो वो भी आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं Thank You